दोस्तों, salwaar में, प्लाजो में, पैंट में elastic लगाने का बिल्कुल परफेक्ट और सही तरीका क्या है, आज की इस video में हम आपको बताएंगे। तो चलिए हम अपनी वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों, सबसे पहले इसके लिए हमें elastic लेना होगा। elastic हमने ले लिया है यहाँ पर, और elastic की जो हमारी चौड़ाई है वो एक इंच है और अपने कमर के हिसाब से आप elastic को रख सकते हैं। हमने यहाँ पर डबल में तेरह इंच का elastic लिया है। ओवरऑल इसकी छब्बीस इंच की लंबाई है। उसके बाद आप देख सकते हैं कि salwaar हमारा पूरी तरह से कंप्लीट रेडी है। चूँकि हम इस video में सिर्फ elastic लगाना बता रहे हैं, तो हमें अब क्या करना है, elastic में यहाँ पर ज्वाइंट कर लेना है। ज्वाइंट करने के बाद जो elastic का सबसे मेन पॉइंट होता है यहीं पर होता है। अब क्या करेंगे, जब ज्वाइंट कर लेते हैं आप आपस में, तो इसे जब आप स्ट्रेट करके रखेंगे ना, तो ये कर्व शेप में बनता है। इस तरह से देखिए आप, थोड़ा सा कर्व आपको दिखेगा। जैसे चांद होता है ना, तो चांद थोड़ा ज़्यादा कर्व होता है, तो ये आपको थोड़ा सा कर्व दिखेगा। तो कर्व वाले साइड को ऊपर की तरफ रखेंगे, कमर के ऊपर वाले हिस्से में, तो और जो डीप डीप वाला एरिया होगा वो नीचे की तरफ रहेगा। उसको इस तरह से रखने के बाद हम इस इस तरह से अटैच कर लेंगे वहाँ पर। दोस्तों, जब हम elastic को लगा रहे होते हैं उस टाइम पे कमर का जो कपड़ा होता है वो ज़्यादा होता है, elastic हमारी छोटी होती है। तो उसके लिए हमें क्या करना होता है, जो एक्स्ट्रा कपड़ा होता है ना उसको बैक साइड की तरफ धकेलना होता है और elastic को हमें फ्रंट साइड की तरफ खींचना होता है, ताकि वो जो elastic है वो पूरे कमर के कपड़े में एडजस्ट हो जाए और बाकी जो कपड़ा होता है वो आपको फ्रिल्स टाइप का वहाँ पे बन जाएगा, चुन्नट टाइप का। तो इस तरह से आप करके इसको अटैच करेंगे। अटैच करने के बाद आपको आगे का प्रोसेस मैं बताता हूँ। अभी मेरी वीडियो में थोड़ा सा ब्राइटनेस ज़्यादा हो गया है, तो थोड़ा सा आप यहाँ पे एडजस्ट कर लीजिएगा। तो आप देख सकते हैं कि हमने फाइनली इसको स्टिच करके अटैच कर लिया, लेकिन इसमें अभी एक और इम्पोर्टेंट काम बाकी है। आप इसको स्ट्रेच करके पूरे कपड़े को एडजस्ट कर लेंगे। उसके बाद हमें क्या करना है, इसके सेंटर पे सिलाई मारनी होगी। क्यों क्यों सेंटर पे हम सिलाई मारते हैं? क्योंकि जब आप इस पे सेंटर पे सिलाई नहीं मारेंगे तो क्या होगा, इन फ्यूचर में जब आप इसको यूज़ करेंगे तो ये इलास्टिक बाद में हो सकता है कि उसमें घूम जाए, तो वो क्या होगा, एक रस्सी टाइप का, ऐंठन टाइप का उसमें बन जाएगा और वो आपके कमर में चुभने लगेगा। इसलिए हम इसके सेंटर में सिलाई लगाते हैं। दोस्तों इस तरह से आसानी से आप परफेक्ट तरीके से salwar me elastic लगा सकते हैं। उम्मीद है कि हमारी वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, ताकि फ्यूचर में जब भी स्टिचिंग से रिलेटेड कोई भी इंटरेस्टिंग वीडियो मैं अपलोड करूं तो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे और आप उससे कुछ सीख सकें। तो उम्मीद है दोस्तों हमारी वीडियो आपको पसंद आई होगी। हमारी वीडियो को यहाँ तक वॉच करने के लिए आप सभी का बहुत बहुत शुक्रिया।